Hi everyone, my name is Kanhaiya Patel and welcome to my YouTube channel. आज हम physical chemistry का एक और important topic Gibbs Duhem equation, जो सेमेस्टर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये आपका दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चंस में आते हैं। बहुत छोटा सा टॉपिक है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं gibbs duhem equation कहता क्या है और एक्चुअली में इसका derivation है क्या। Gibbs Duhem equation physical chemistry का एक टॉपिक है जो MSc फर्स्ट सेमेस्टर में आपको मिल जाएगा ये टॉपिक। तो gibbs duhem equation क्या है? इन थर्मोडायनेमिक, थर्मोडायनेमिक का ही एक टॉपिक है। In thermodynamic the Gibbs Duhem equation describe the relationship between change in chemical potential for components in a thermodynamic system. ठीक है, थर्मोडायनेमिक में जो gibbs duhem equation है ये डिस्क्राइब करता है relationship between change in chemical potential. जैसे कोई थर्मोडायनेमिक सिस्टम है, यहाँ पे जो है आप ऐसे समझ सकते हैं कि आ, अगर यहाँ पे एक केमिकल पोटेंशियल मान लीजिए, यहाँ पे कोई केमिकल पोटेंशियल है, यहाँ कोई केमिकल पोटेंशियल है, तो दोनों के बीच जो है क्या रिलेशन, दोनों में चेंजेस होते हैं और उन दोनों के बीच चेंजेस में क्या रिलेशंस हैं ये बताता है। मतलब जो in thermodynamic the Gibbs Duhem equation describe the relationship between change in chemical potential of components in the thermodynamic system में जो कंपोनेंट्स होते हैं उसके केमिकल पोटेंशियल में क्या चेंज होते हैं उनके बीच रिलेशंस बताता है। यही gibbs duhem equation है। तो इसका derivation देख लेते हैं। इसका derivation बहुत ईजी है। D G Gibbs Duhem equation ने gibbs duhem equation को हम ऐसे स्टार्ट करते हैं, जो gibbs duhem equation निकालने के लिए इसका derivation है D G equal to minus S D T plus V D P plus mu one D N one plus mu two D N two plus dash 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 infinite तक जाएगा ये वाला सिस्टम। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। अगर इसमें यहाँ पे इस जो derivation में इस इक्वेशन में हमारा एट कांस्टेंट प्रेशर अगर हमारा जीरो है, कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो हमारा इक्वेशन हो जाएगा यहाँ पे टी इक्वल टू जीरो हो जाएगा, T equal to zero and P equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ पे मान रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा बचेगा mu one point D N one plus mu two D N two plus ये mu I D N I infinite तक जाएगा। ये हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड है। अब इक्वेशन नंबर सेकंड को इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेटिंग this equation, तो हमको प्राप्त होगा, इंटीग्रेट करते हैं तो आपको पता है derivation हट जाता है हमारा, तो इंटीग्रेट कर देते हैं अगर हम इक्वेशन नंबर टू को, तो हमारा आता है G equal to mu one N one plus mu two N two plus mu I N I. ये इक्वेशन नंबर थर्ड हमको प्राप्त हुआ। और फिर कंप्लीट डिफ्रेंशिएट करेंगे हम इक्वेशन थर्ड को, मतलब कि एक बार हम एन आई के आ, से करेंगे, एक बार जो है कंप्लीट कंप्लीट डिफ्रेंशिएट करेंगे एक बार एन एक बार एन वन को रिस्पेक्ट में, एन वन के रिस्पेक्ट में, एक बार म्यू वन के रिस्पेक्ट में हम लोग करेंगे। एन वन और म्यू वन के रिस्पेक्ट में अगर कंप्लीट डिफ्रेंशिएट कर देते हैं इक्वेशन थर्ड का तो हमको ये derivation प्राप्त होता है, ये सॉरी ये हमारा जो है इक्वेशन प्राप्त होता है। अगर डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं इक्वेशन थर्ड को तो mu one D N one plus mu two D N two plus mu I D N I, ये हम एन वन के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं एक बार, एक बार फिर प्लस करके हम म्यू वन के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो हमारा जो है ये इक्वेशन आता है। अब दोनों इक्वेशन आता है। अब इक्वेशन फोर और इक्वेशन टू को देखिए, दोनों का अगर हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे जो है म्यू वन और म्यू टू म्यू आई ये जो है कटेगा, यहाँ से ये कटेगा और हमारा बचेगा N one D mu one mu two. तो ये हमारा N one D mu one plus N two D mu two plus dash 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 equal to zero, equal to zero आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि डी जी के, अगर डी जी के जगह में हम इसको यहाँ पे रखते हैं, एक इक्वेशन यहाँ पे एक और आएगा, डी जी के जगह में यहाँ पे रखते हैं तो ये ये कट जाएगा और हमारा इक्वल टू जीरो आ जाएगा। ये हमारा इक्वेशन है gibbs duhem equation जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम में मिलता है हमको। तो यही था gibbs duhem equation, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है बट बहुत इंपॉर्टेंट है सेमेस्टर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। I hope कि आप लोगों के लिए ये यूज़फुल हुआ हो, आप लोगों को समझ में आया हो। अगर हेल्पफुल हो तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.